इरान हो, यमन के हूती हो, तुर्की हो, सीरिया हो, मिस्र हो या जॉर्डन हो हिजबूला को इसराइल की मार से बचाने की दाकत इस वक्त किसी में नहीं है क्योंकि इसराइल ने मोराल ग्राउट बना रखा है कि इसराइल के एस्तियोटि के लिए चुनौती है और इस ग्राउंड पर अमेरिका इसराइल के साथ खड़ा है लिबनान इसराइल में युद्ध छिड़ता है यानि इसराइल टैंक लेकर लिबनान में घुंगता है तो ये पहली वार नहीं होगा 2006 में हिजबुल्ला और इसराइल का आमना सामना हो चुका है 2004 में हुए साइनिकों की अदला बदली में अपने दो साथियों को नहीं शोड़ने के बाद 2006 में हिजबुल्ला ने दो इसराइली साइनिकों को उठा लिया और उससे बदले में अपने तीन साथियों को रिहा करने की मांग की इस मांग को इसराइल ने अपनी बेज़ज़ती माना इसके बाद इसराइल ने लिबनान में हवाई हमले किये और लिबनान के खलाफ युद्ध शेड़ दिया इसके बाद हिजबुल्ला ने इसराइली सैनिको इलाको को अपनी मिसालों से निशाना बनाया जिने इसराइली डिफेंस सिस्टम डिटेक्ट करने में असमर्थ था इस युद्ध के दौरान इसराइल अर्बो डॉलर खर्च करने के बाद भी कोई सफलता हासिल नहीं कर सका दुनिया की सबसे मजबूत चैंक कही जाने वाली चैंक को भी हिजबुला ने नश्ट कर दिया और तीन हेलिकॉप्टरों, बीस टैंकों और एक लड़ाकु पोत को नश्ट कर दिया इसे यद्ध में इसराइल को हिजबुला ने अपनी सैन्य शम्टा का बहतरीन प्रिद्शन करते हुए इसराइल को पहली बार हार का सुआँ चकाई था इसके बाद से ही इसराइल हिजबुला को एरान के बाद अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है सवाल है क्या 2,024 में युद्ध हुआ तो हिजबुल्ला इसराइल को सबक सिखाने की सूरत में है इस सवाल का जबाब आपको दोनों देशों की ताकत की तुलना से साफ हो जाएगा लिबनान के पास एक्टिव सैने संख्या है मात्र 80,000 इसराइल के पास है 1,70,000 यानी दो गुने से जादा इसराइल के पास रिजर्व फोस 4.6-5 लाग है जबकि लिबनान के पास है ही नहीं इसराइल के पास 80,000 जवानों की पैरा मिलिटरी फोस है जबकि लिबनान के पास सिर्फ 25,000 जवानों वाली पैरा मिलिटरी फोस है जिब कि लेबनान के पास एक भी नहीं, इसराइल के पास 32 से Dedicated Attac Aircraft हैं, वहीं लेबनान के पास सिर्फ 9 हैं। इसराइल के पास ट्रांस्पोर्ट एर क्राफ्ट 86 हैं, जिब कि लेबनान के पास एक भी नहीं। इसराइल के पास 126 हेलिकॉप्टर्स हैं लिबनान के पास सिर्फ 60 इसराइल के पास 2200 टैंक्स हैं लिबनान के पास सिर्फ 361 इसराइल के पास 300 मुबाइल रॉकेट पोजेक्टर्स हैं लिबनान के पास सिर्फ 30 नौसना में जहाजो और युद्ध पोतो के मामले में लेबनान इसराइल से आगे है इसराइल के पास सरसर जहाजो जबकी लेबनान के पास इस से उननीस जादा या जिगा जहाजो का बिड़ा है इसराइल के पास 56,292 आर्मड विकल हैं लिबनान के पास 9864 बखतरबंद वाहन हैं इसराइल के पास 48 एरपोर्ट्स हैं जब कि लिबनान के पास सिर्फ 8 ही हैं इसराइल के पास 5 बंदरगा हैं जब कि लिबनान के पास सिर्फ 2 इतनी लंबी चोड़ी संख्या बताने के पीछे का मकसद है कि एकदम क्लियर तोर पर समझा जा सके कि कौन किस पर भारी है लेकिन 2006 के जंग के दोरान भी इसराइल ताकत के प्रदर्शन में लेबनान पर भारी था जब नतीजा इसराइल के पक्ष में नहीं निकला इस वक्त हिजबुल्ला मत्यपुर्व की सबसे मजबूत और परश्रिक्षिंग सेनाओं में से एक है और इसराइल चारों और से शर्त्रों से खीरा देश रहे नितर्याहु की दिमाग में ये भी साफ है कि 2006 के बाद हिजबुल्ला से बदला पुरा करने का यही वक्त है लेकिन इस बदले की चाहत में दोनों और से होने वाली मौतों की तादाद कितनी होगी ये बतापना मुश्किल है लिबनान में 17-18 सितंबर को टेजर और वाकी टाकी में धमाके हुए थे इनमें 37 लोगों की मौत हो गई थी और 2300 से ज़ादा लोग खायल हुए थे हिजबुल्ला ने इन हमलों के लिए इसराईल को जिम्यदा ठहराया है